ओम श्री अनंत कोटी ब्रह्मान नायक राजा धिराज योगी राज पार ब्रह्म श्री सचिदा अनंद समर सद्गुरू साई नाथ महराज की जय हो हे प्रिय भक्तों हे साई बाबा के बच्चों आज श्री साई सचरित्र का अध्याए 28 का पठन होने जा रहा है आईए हम सभी मिलकर बाबा के श्री चर्णों में प्रार्थना करते हैं कि अध्याए सभी के चित्त में उत्रे सभी को इसका लाब हो आईए अध्याए आरम करते हैं अध्याए 28 चिडियों का श्रीडी को खीचा जाना पहला लक्ष्मी चंद दूसरा बुर्हानपुर की महिलाए और तीसरा मेगा का निर्वान प्राकथन श्री साई अनंत हैं वे एक चीटी से लेकर ब्रह्माण पर्यंत सर्व भूतों में व्याप्त हैं वेद और आत्म विज्ञान में पूर्ण पारंगत होने के कारण वे सद्गुरु कहलाने के सरवर्था योग्य हैं चाहे कोई कितना ही विद्वान क्यों ना हो परंतु यदि वह अपने शिश्य की जगरती कर उसे आत्म स्वरूप का दर्शन ना करा सके तो उसे सद्गुरु के नाम से कदापी संबोधित नहीं किया जा सकता सदारणता पिता केवल इस नश्वर शरीर का ही जन्म दाता है परंतु सद्गुरु तो जन्म और मित्यू दोनों से ही मुक्ती करा देने वाले हैं अतहा वे अन्य लोगों से अधिक दयाबंत हैं श्री साई बाबा हमेशा कहा करते थे कि मेरा भक्त चाहे एक हजार कोस की दूरी पर ही क्यों ना हो वह श्रीडी को ऐसे खिचा चला आता है जैसे धागे से बंदी हुई चिडिया खिच कर स्वयम ही आ जाती है इस अध्याए में ऐसी ही तीन चिडियों का वरणन है पहला लाला लक्षमी चंद ये महानुभव बंबई के श्री वेंकटेश्ट और प्रेस में नोकरी करते थे वहां से नोकरी छोड़कर वे रेलवे विभाग में आये और फिर वे मेंसर्स रेली ब्रदर्स एंड कंपनी में मुंशी का कारे करने लगे उनका सन 1910 में श्री साही बाबा से संपर्ग हुआ बड़े दिन यानी क्रिस्मिस से लगबग एक या दो मास पहले सांता कुझ में उन्होंने स्वपन में एक दाड़ी वाले व्रद को देखा जो चारों और से भक्तों से घिरा हुआ खड़ा था कुछ दिन के पश्चात वे अपने मित्र श्री दत्तात्रे मंजुनात बिजूर के यहां दासगणू का कीर्टन सुनने आए दासगणू का यह नियम था कि वे कीर्टन करते समय श्रोताओं के सम्मक श्री साही बाबा का चित्र रख लिया करते थे लक्ष्मी चंद को यह चित्र देखकर महाना शर्य हुआ क्योंकि स्वपन में उन्हें जिस व्रद्ध के दर्शन हुए थे उनकी आकरती भी ठीक इस चित्र के अनुरूप ही थी इस सेवे इस निशकर्ष पर पहुँचे कि स्वपन में दर्शन देने वाले स्वयम श्रीडी के श्री साहिनात समर्थ के अतिरिक्त और कोई नहीं है चित्र दर्शन दासगणू का मधूर कीर्टन और उनके संत तुकाराम पर प्रवचन आदी का कुछ ऐसा प्रभाव उन पर पड़ा कि उन्होंने श्रीडी यात्रा का द्रण संकल्प कर लिया भक्तों को चरकाल से ही ऐसा अनुभव होता आया है कि जो सद्गुरु या अन्य किसी अध्यात्मे ज्ञान की खोज में निकलता है उसकी इश्वर सदेव ही साहता करते हैं उसी रात्री को लगबग आठ बजे उनके एक मित्र शंकर राव ने उनका द्वार खटखटाया और पूचा कि क्या हमारे साथ श्रीडी चलने को तयार है लक्ष्मी चंद के हर्ष का पारावार ना रहा और उन्होंने तुरंथी श्रीडी चलने का निश्चे कर लिया एक मारवाडी से पंध्रा रुपे उधार लेकर तथा अन्य आवश्यक प्रबंद कर उन्होंने श्रीडी को प्रस्थान कर दिया रेलगाडी में उन्होंने अपने मित्र के साथ कुछ देर भजन भी किया उसी डिब्बे में चार यवन यात्री भी बैठे थे जो श्रीडी श्रीडी में अरेक वर्षों से निवास कर रहे हैं और वे एक पहुचेवे संत हैं जब वे कौपर गाउं पहुचे तो बाबा को भेट देने के लिए कुछ अमरूद खरीदने का विचार उन्होंने विचार किया वे वहां के प्राकर्तिक सौंदर में दिर्ष्य देखने म कुछ ऐसे तलीन हुए कि उन्हें अमरूद लेने की सुधी ही ना रही परंतु जब वे श्रीडी के समीम आए तो यकायक उन्हें अमरूद खरीदने की स्मिति हो आई इसी बीच उन्होंने देखा कि एक व्रद्धा टोकरी में अमरूद लिए तांगे के पीछे-पीछे द बाबा को भेट कर देना यह सुनकर तक्षन ही उन्हें विचार हो आया कि मैंने अमरूद खरीदने की जो इच्छा पहले की थी और जिसे मैं भूल गया था उसी की इस व्रद्धा ने पुने स्मृति करा दी है श्री साई मामा के प्रति उसकी भक्ती देख वे दोनों लिष्टदार हो वे आगे बड़े श्रीडी के समीप पहुँचने पर उन्हें दूर से ही मस्जिद में फैराती ध्वजाएं दिखाए दी जिने देख कर प्रणाम कर अपने हाथ में पूजन समगरी लेकर वे मस्जिद पहुचे और बाबा का यथा विदी पूजन कर वे द्रवित हो गए उनके दर्शन करवे अत्यंत आनंदित होए तथा उनके शीतल चरणों से ऐसे लिपटे जैसे एक मदुमक्षी कमल के मकरंद की सुगन से मुगद होकर उससे लिपट जाती है तब बाबा ने उनसे जो कुछ कहा उसका वरनन हिमाटपंद ने अपने मूल ग उसे पूछना सपना क्या जूटा है या सच्चा कर लो अपना विचार आप मारवाडी से उधार लेने की क्या जरूत थी हुई क्या मुरादपुरी ये शब्द सुनकर उनकी सर्विवापकता पर लक्ष्मी चंद को बड़ा अचंबा हुआ वे बड़े लज्जित हुए कि घर से शेड़ी तक मारग में जो खुछ हुआ उसका उन्हें सब पता है इसमें विशेश ध्यान देने योग्ये बात केवल यही है कि बाबा ये नहीं चाहते थे कि उनके दर्शन के लिए कर्ज लिया जाए या तीरतियात्रा में छुट्टी मनाएं सांझा यानि उपमा दौपैर के समय जब लक्षमी चंद भोजन को बैठे तो उन्हें एक भक्त ने सांझे का परसाद ला कर दिया जिसे पाकर वे बड़े प्रसन हुए दूसरे दिन भी वे सांझा की आशा लगाए बैठे रहे परंतु किसी भक्त ने वे परसाद ना दिय जिसके लिए अति उत्सुक थे तीसरे दिन दौपैर की आरती पर बापुसाइब जोग ने बाबा से पूछा कि नवैद्य के लिए क्या बनवाया जाए तब बाबा ने उनसे सांझा लाने को कहा भक्त गर्ण दो बड़े बरतनों में सांझा भर कर ले आए लक्षमी चंद उनको भूख भी अधिक लगी थी साथ ही उनकी पीठ में दर्द भी था बाबा ने लक्षमी चंद से कहा हिमाटपंद ने मूल गरंत में इस प्रकारवणन किया है तुमको भूख लगी है अच्छा हुआ कमर में दर्द भी है लो अब सांझे की दवा करो उन्हें पुने अ कात्रा में एक बार उनको चावडी का जलूस देखने का भी सोभग्य प्रात हो गया उस दिन बाबा कफ से अधिक पिडित थे उन्हें विचार आया कि इस कफ का कारण शायद किसी की नजर लगी हो दूसरे दिन प्राते काल जब बाबा मस्जित को गए तो शामा से कहने लक्ष्मी चंद के मन में जो विचार उट रहे थे वही बाबा ने भी कह दिये बाबा की सरवग्यता के अनेक प्रमान तथा भक्तों के प्रती उनका स्नेह देखकर लक्ष्मी चंद बाबा के चरणों पर गिर पड़े और कहने लगे कि आपके प्रिये दर्शन से मेरे चित को बड़ी प्रसनता हुई है मेरा मन मधूप आपके चरण कमलों और भजनों में ही लगा रहे आपके अतरिक्त भी अन्य कोई इश्वर है इसका मुझे ग्यान नहीं मुझ पर आप सदा दया और स्नेह करे और अपने चरणों के दीन दास की रक्षा कर उसका कल्यान करे आप के भवभय नाशक चरणों का स्मरण करते हुए मेरा जीवन आनंद से व्यतीत हो जाए ऐसी मेरी आप से विनम्र प्रात्ता है बाबा से आशिरवात तथा उदी लेकर वे मित्र के साथ प्रसन और संतुष्ट होकर मार्ग में उनकी कीरती का गुणगान करते हुए घर वाप दूसी कथा पर आते हैं बुर्हानपुर की महिला अब हम दूसी चिडिया यानि भक्त का वड़न करेंगे एक दिन बुर्हानपुर में एक महिला ने स्वपन में देखा कि श्री साइं बाबा उसके द्वार पर खड़े भोजन के लिए खिचड़ी मांग रहे हैं उसने वे दोनों ही बड़े धार्मिक थे जब उसका इस्थानांतरण अकोला को हुआ तो दोनों ने श्रीडी जाने का विनिश्य किया और एक शुब दिन उन्होंने श्रीडी को परस्थान कर दिया मार्ग में गोमती तीर्थ होकर वे श्रीडी पहुँचे और वहां दो महां तक ठहरे प्रति दिन वे मस्जिद जाते और बाबा का पूजन कर आनंद से अपना समय वैतीत करते थे यद पी दमपत्ती खिषडी का नवेद्य भेट करने को ही आये थे परन्तु किसी कारणवश उन्हें 14 दिनों तक ऐसा संयोग प्राप्त ना हो सका उनकी इस्तरी इस कारे में अब अधिक विलंब ना करना चाहती थी इसलिए जब पंद्रवे दिन दोपहर के समय वै खिषडी लेकर मस्जिद में पहुँची तो उसने देखा कि बाबा अन्ने लोगों के साथ भोजन करने बैट चुके हैं परदा गिर चुका था जिसके पश्चाद किसी का सास ना था वै भीतर परविश कर सके परन्तु वै एक शण भी प्रतिक्षा ना कर सकी और हाथ से परदा हटा कर भीतर चली आई बड़े आश्चर्य की बात थी कि उसने देखा कि बाबा की इच्छा उस दिन सबसे पहले खिच्डी खाने की थी जिसकी उन्हें आवशक्ता थी जब वै थाली लेकर भीतर आई तो बाबा को बड़ा हर्श हुआ और वे उसी में से खिच्डी का ग्रास लेकर खाने लगे मेघा का निर्वान अब तृती महान पक्षी की चर्चा सुनिये विरम गाउं का रहने वाला मेघा अत्यंत सीधा और अनपडवेक्ती था वेह राव बहादुर के यहां रसोय का काम किया करता था वेह शिवजी का परंभक्त था और सदेव पंचाक्षरी मंत्र नमस शिवा का जाप किया करता था संध्यो पासना आधी का उसे कुछ भी ज्यान ना था यहां तक कि वेह संध्या का गायत्री मंत्र को भी ना जानता था राव बहादुर साथे का उस पर अत्यंत स्नेह था इसलिए उन्होंने उसे संध्या की विधी तथा गायत्री मंत्र सिखला दिया साथे साभ ने श्री साई बाबा को शिवजी का साक्षात अवतार बतला कर उसे श्रीडी भेजने का निश्चे किया किन्तो साथे साभ ने पूछने पर उन्हें बताया कि श्री साई बाबा तो यवन है इसलिए मेगा ने सोचा कि श्रिडी में एक यवन को प्रणाम करना पड़े यह अच्छी बात नहीं है भुला भाला आदमी तो वे था ही इसलिए उसके मन में असमजस पैदा हो गया तब उसने अपने स्वामी से प्रार्तना की कि करपा कर मुझे वहां ना भेजे परंतु गणेश दामदुर उप नाम दादा केलकर को जो श्रिडी में ही रहा करते थे एक पत्र भेजा कि मेगा का परिचे बाबा से करा देना श्रिडी पहुंचने पर जब वे मस्जिद में गुसा तो बाबा अत्यंत क्रोधित हो गए और उसे उन्होंने मस्जिद में आने की मना लगे की इसे बाहर निकाल दो फिर मेगा की और देखकर केने लगे की तुम तो एक उचकुलीन भ्रहमड हो और मैं निम्र जाती का एक यमन तुमारी जाती भर्ष्ट हो जाएगी इसलिए यहां से बाहर निकल जाओ यह शब्द सुनकर मेगा काँप उठा उसे बड़ा वि परन्तु उसकी इच्छा त्रिप्त नहीं हुई फिर वह घर लोट आया और वहां से त्रिम्बक यानि नासिक जिला को चला गया वर्ष भर के पश्चाद वह पुना श्रिडी आया और इस बार दादा कैल करके कहने से उसे मस्जिद में रहने का अवसर प्राप्त हो गया साही बाबा मोखिक उपदेश द्वारा मेघा की उनती करने के बदले उसका अंतरिक सुधार कर रहे थे उसकी सिती में पर्याप्त परिवर्तन हो कर्थ सतेश यथेश्ट प्रगती हो चुकी थी और अब तो वैशिरी साही बाबा को शिवजी का ही साक्षात अवतार समझ लग प्रती दिन उसने ऐसा नियम बना लिया था कि गाउं में जितने भी देवाले थे प्रथम वहां जाकर वैँ उनका पूजन करता और उसके पश्चात ही मस्जिद में बाबा को प्रणाम करता तथा कुछ देर चरण सेवा करने के पश्चात ही चरनमरत प्रान पान करता था एक बार ऐसा हुआ कि खंडोबा के मंदिर का द्वार बंद था इस कारण वह बिना पूजन किये ही वहां से लोट आया और जब वह मस्जिद में आया तो बाबा ने उसकी सेवा स्विकार ना की तथा उसे पुने वाँ जाकर पूजन कर आने को कहा और उसे बतलाया कि अब मंदिर के द्वार खुल गए हैं मेगा ने जाकर देखा कि सच मुझ मंदिर के द्वार खुल गए थैं जब उसने लौट कर यथा विदी पूजा की तब कहीं बाबा ने उसे अपना पूजन करने की अनुमती दी गंगा स्नान एक बार मकर सिंक्रांती के अवसर पर मेगा ने विचार किया कि बाबा को चंदन का लेप करूँ तथा गंगा जल से उन्हें स्नान कराऊँ बाबा ने पहले तो उसके लिए अपनी स्विकरती ना दी परंतु उसकी लगातार प्रात्ना के उपरांतु उन्हें किसी प्रकार स्विकार कर लिया गौदावरी नदी का पवित्र जल लाने के लिए मेगा को आठ कोस का चक्कल लगाना पड़ा वह जल लेकर लौट आया और दोपहर तक पूर्ण विवस्था कर ली तब उसने बाबा को तयार होने की सूचना दी बाबा ने पुने मेगा से नरोद किया कि मुझे इस जंजट से दूर ही रहने दो मैं तो एक फकीर हूँ मुझे गंगा जल से क्या प्रायोजन परन्तु मेगा कुछ सुनता ही ना था मेगा की तो ये द्रणधारना थी कि शिवजी गंगा जल से अधिक प्रसन्न होते हैं इसलिए ऐसे शुब पर्व पर अपने शिवजी को स्नान कराना हमारा परम करतव्य है अब तो बाबा को सहमत होना ही पड़ा और नीचे उतर कर वे एक पीडे पर बैठ गए तथा अपना मस्तक आगे करते वे कहने लगे कि अरे मेगा कम से कम इतनी करपातो करना कि केवल मेरे सिर पर ही पानी डालना सिर शरीर का प्रधान अंग है और उस पर पानी डालना ही पूरे शरीर पर पानी डालने के सद्रश्य है मेगा ने अच्छा अच्छा कहते हुए बरतन उठाकर सिर पर पानी डालना प्रारम किया ऐसा करने से उसे इतनी प्रसंदता हुई कि उसने उच्चुसवर में हर हर गंगे कहते हुए समुचे बरतन का पानी बाबा के संपून शरीप पर उडेल दिया और फिर पानी का बरतन एक और रखकर वे बाबा के और निहारने लगा उसने देखा कि बाबा का तो केवल सिर ही भीगा है और शेश भाग जयों का तो बिलकुछ सुखा ही है यह देख उसे बड़ा अश्चर्रे हुआ त्रिशूल और पिंडी मेगा बाबा को दो स्थान पर स्नान कराया करता था पहले वे बाबा को मस्जिद में स्थान कराता और फिर वाडे में नाना साहिब चांदुरकर द्वारा प्राप्त उनके बड़े चित्र को इस प्रकार यह क्रम बारा मास कर चलता रहा बाबा ने उसकी भक्ती तथा विश्वास द्रण करने के लिए उसे दर्शन दिये एक दिन प्राते काल मेगा जब अर्ध निर्दा वरस्ता में पड़ा हुआ था तभी उसे उनके दर्शन हुए बाबा ने उसे जागरत जानकर अक्षत फेके और कहा कि मेगा मुझे तिशोल लगाओ इतना कहकर वे अद्रश्य हो गए उनके शब्द सुनकर उसने उत्सुकता से अपनी आखे खोली परंतु देखा कि कोई नहीं है केवल अक्षत ही यहाँ वाँ बिखरे पड़े हैं तब वे उठकर बाबा के पास गया और उन्हें अपना स्वपन सुनाने के तिक्ष आग्या थी मेरे शब्द सदेव अर्थपूर्ण होते हैं थोते पोचे नहीं मेगा कहने लगा कि आपने दया कर मुझे निद्रा से तो जागरत कर दिया है परंतु सभी द्वार पूर्वत ही बंद देखकर मैं मूडबती भ्रमित उठा हूं कि कहीं स्वपन में त अंत मैं सदेव सरभूतों में व्याप्त हूं जो मुझे पर विश्वास रखकर सतत मेरा ही चिंतन करता है उसके सब कारे मैं स्वयम ही करता हूं और अंत में उसे शेष्ट गती देता हूं मेगा वाड़े को लौट आया और बाबा के चित्र के समीप ही दिवार पर एक लाल त्रिशूल खीज दिया दूसरे दिन एक रामदासी भक्त पूने से आया उसने बाबा को प्रणाम कर शंकर की एक पिंडी भेट की उसी समय मेगा भी वहां पहुचे तब बाबा उनसे कहने लगे कि देखो शंकर भोले आ गए है अब उन्हें संभालो मेगा ने पिंडी पर त्रिशूल लगा देखा तो उसे महान विस्मे हुआ वहे वाडे में आया इस समय काका साहिब दिख्षित सनान के पस्चात सिर पर तोलिय डाले साइनाम का जाप कर रहे थे तबी उन्हें ध्यान में एक पिंडी देखी जिससे उन्हें कोतोल सा हो गया था उन्हें सामने से मेगा को आते देखा मेगा ने बाबा द्वारा प्रदत वे पिंडी काका साहिब दिख्षित को दिखाई पिंडी ठीक वैसी थी जैसी कि उन्हेंने कुछ घड़ी पूर्व ध्यान में देखी थी कुछ दिनों में जब तिशूल का खीचना पूरुन हो गया तो बाबा ने बड़े चित्र के पास जिसका मेगा नित्य पूजन ही उस पिंडी की स्थापना कर दी। कि यह मेरा सच्चा भक्त था। फिर बाबा ने अपने ही खर्च से उसका मृत्य भोज भ्रामनों को दिये जाने की आग्या दी। जिसका पालन काका साहिब दिख्षित ने किया।